As we know कि हम अभी बात कर रहे हैं सारे networking devices की, और हम पहले जब इथरनेट के बारे में या इथरनेट हमने लैन में इथरनेट या टोकन बस टोकन रिंग को देखा था, तो वहाँ पर हम इन में सबसे जो बेसिक एक networking डिवाइस था hub, जिसके बारे में पहले बात कर चुके हैं। hub जो है वो एक networking डिवाइस ही है। यहाँ पर हम देखना चाहते हैं कि अगर मैं hub या switch दोनों के बारे में बात करूं तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो ये ऐसे देखा जाए तो दोनों बिल्कुल सेम है। इसमें भी पोर्ट्स होते हैं, इसमें भी पोर्ट्स होते हैं, उन पोर्ट्स पे स्टेशन अटैच कर सकते हैं। यहाँ switch में भी आप क्या है स्टेशन अटैच कर सकते हैं, या आप इन switch को यूज कर सकते हैं दो लैन को अटैच करने के लिए, क्योंकि ये कैसा है, ये ब्रिज की तरह काम करता है। तो इसके अंदर बफर्स होते हैं। अगर hub के बारे में बात करें तो hub जो है सिंपली सिर्फ क्या है, स्टेशंस को क्या कर सकता है, कनेक्ट करवा सकता है। जो सबसे मेजर डिफरेंस इन दोनों में है वो ये है कि ये किस तरीके से कम्युनिकेट करने के लिए फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। जब मैं hub के बारे में बात करूं, पहले hub को देखें तो hub में क्या होता है कि बेसिकली ये दिखता है एक स्टार टोपोलॉजी की तरह है कि यहाँ पर एक आपने सेंट्रलाइज्ड डिवाइस रखा है और आपके स्टेशंस अटैच्ड हैं, तो ये दिखता है स्टार की तरह। बट बेसिकली ये किस तरह से काम करता है, ये एक लॉजिकल बस की तरह काम करता है। इसका जो मेन काम है वो, अब काम होना कैसे, मान लेते हैं ये तीन स्टेशंस थे ए बी और सी, तो ए को डेटा अगर सी को भेजना है तो यहाँ पे सारा का सारा डेटा रूट होता है या भेजा जाता है hub के थ्रू। तो ए जो है hub को भेजेगा और hub जो है सबको भेज देगा, मतलब it will broadcast. वो ये नहीं देखेगा कि ए को भेजना है कि बी को या सी को भेजना है। तो जैसे बस पे एक बार डेटा अवेलेबल रहता है, बस को आप अगर इमेजिन करें तो ये बस है जिसमें बहुत सारे अगर स्टेशंस अटैच्ड हैं तो सभी जो हैं एक ही कॉमन मीडियम को एक्सेस करते हैं। तो सेम यहाँ पर भी वही हो गया, इसीलिए इसको लॉजिकल बस कहते हैं। सबको भेजा जाएगा, सी का स्टेशन देखेगा कि मेरा एड्रेस है वो उसको एक्सेप्ट कर लेगा, बाकी सब उसको डिस्कार्ड कर देंगे। तो ये है hub के hub का काम करने का तरीका। अगर मैं switch के बारे में बात करूं तो switch क्या करता है कि वो पोर्ट से उसी पोर्ट पे डेटा भेजता है। अगर दो पोर्ट हैं तो एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट पे या तीसरे पोर्ट पे डेटा तभी भेजता है जब वो उसका फिजिकल एड्रेस रीड कर लेता है। इसलिए ये switch जो है लॉजिकल बस नहीं, ये लॉजिकल स्टार की तरह काम करती है। ये एक स्टार टोपोलॉजी, बट ये लॉजिकल स्टार की तरह काम करता है क्योंकि ये एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट को वो कनेक्शन तभी मिलता है जब वो पर्टिकुलर सिग्नल उस पर्टिकुलर पोर्ट पे जाना हो। साथ ही साथ हमने पहले भी देखा है कि switch has the capacity कि उसके पास बफर्स होते हैं, वो बफर स्पेस जो है यूज़ करता है, वो हर एक पर्टिकुलर फ्रेम को अलग अलग अप्रोचेस से या तो वो उसमें से एरर भी डिटेक्ट कर सकता है या फिर वो उसमें से कोलिजन कोलिजन के बारे में भी अभी हम बात करेंगे, कोलिजन से कैसे वो उसको बचाता है। लेकिन जो switch है वो एरर डिटेक्शन कर सकता है और फिर उस पर्टिकुलर पोर्ट पे जो करेक्ट पैकेट है करेक्ट पोर्ट पे क्या करता है, फॉरवर्ड करता है। तो ये है आपका switch जिसमें आप दो कोलिजन जोन को है, अगर यहाँ एक लैन अटैच्ड है, यहाँ एक लैन अटैच्ड है, इसमें कोलिजन हो रहा है और इसमें कोलिजन नहीं है, तो switch क्या है, इन कोलिजन जोन्स को क्या करता है, सेपरेट कर सकता है। तो ये फैसिलिटी यहाँ hub में नहीं है, जबकि ये switch में आपके पास है। अब जहाँ तक रही बैंडविड्थ की बात, तो hub जो है क्योंकि वो ब्रॉडकास्ट टाइप कम्युनिकेशन करता है कि भाई यहाँ आया डेटा सबको भेज दिया, तो ये जो है पूरी की पूरी बैंडविड्थ एक बार में एक ही डेटा के लिए यूज़ कर लेता है, ये बैंडविड्थ को डिवाइड नहीं कर सकता। अगर यहाँ switch की बात करें, अगर मल्टी पोर्ट्स हैं तो यहाँ से यहाँ डेटा जा रहा है, यहाँ से यहाँ डेटा जा रहा है, बैंडविड्थ वही है but it is divided into two slots, मतलब दोनों इसको अवेलेबल है, दोनों के लिए वो यूज़ हो पा रहा है। तो switch में ये बैंडविड्थ यूटिलाइजेशन मच बेटर है, साथ ही कोलिजन डोमेन भी सेपरेट कर सकता है एंड समटाइम्स समटाइम्स क्या most of the time it acts as a bridge. तो ये मेजर डिफरेंस है जब हम बात करते हैं hub की और जब हम बात करते हैं switch की। स्पेशली अगर बैंडविड्थ के केस में देखें तो ये पूरी की पूरी बैंडविड्थ जो है डेडिकेट कर देता है एक ही टाइप के सिग्नल को या एक कम्युनिकेशन के लिए, जबकि ये जो है ये उसको सेपरेट आउट करता है और पूरी की पूरी जो बैंडविड्थ है उसको बहुत बेटर अलोकेशन करता है और यूज़ करता है। So this is all about comparison जो हम देखना चाह रहे थे कि हम switch uh, और hub में क्या डिफरेंस है। तो जो सबसे बड़ा डिफरेंस नाम से क्लियर है, ये लॉजिकल बस और ये लॉजिकल स्टार स्टेब्लिश करता है। इसी पे बेस्ड ये बाकी सारी चीजें हम को रिलेट कर सकते हैं।